Hello one and all educated. So इस वीडियो हम देखेंगे कि कैसे हम एक form बनाएं थ्रू दी Table. तो आप दे, जैसा कि स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ये हमने एक form बनाया है जो कि रजिस्ट्रेशन form है या फिर साइन अप form है, जो भी आप इसको कहें, ये form हमने Table के थ्रू बनाया है। लेकिन इससे पहले हमने दो form बनाए थे, जैसा कि मैं अभी आपको रन करके दिखा देता हूँ। वो पिछली वीडियोज़ में बनाए थे हमने। ये वाला form एक था, ओके, एक हमारा ये वाला form था, ओपन इन ब्राउज़र करता हूँ मैं, और एक हमारा ये वाला form था ये, ओके। तो ये तीन हमारे form थे और मैं आज जो form है वो इस वाले form को बनाऊंगा थ्रू दी Table. तो चलिए हम देख लेते हैं कैसे बनाते हैं ये थ्रू दी Table. तो गाइज हम आ गए हैं अपने सबलाइम पे और यहाँ पे हमने कुछ पहले से जो हमने form बनाए थे उनका आइडिया यहाँ पे लिख रखा था, जैसे कि साइन अप, साइन इन और कॉन्टैक्ट अर्स का दो आ, तीन form बनाए थे पिछली वीडियो में, और उन्हीं जो form हैं वो आपने अभी स्क्रीन पे देखे, जैसे कि ये और ये और ये। इन्हीं form को हम कैसे एक Table के थ्रू अच्छे से बना सकते हैं वही इस वीडियो में देखेंगे हम। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। सो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सबसे पहले एक न्यू फाइल लूँगा और उसको मैं सेव करूँगा माई form. तो माई form जो वन है उसी को मैं वन को वन वन कर देता हूँ, तो ये हमारा Table के थ्रू हो जाएगा। तो सबसे पहले मैंने HTML को स्टार्ट किया और यहाँ पे मैंने क्या लिखा, जस्ट मैं यहाँ पे लिखूँगा, मान लीजिए my form one by table, okay. अब हमें सबसे पहले ये समझना है कि ये जो form है इसमें हमारे कितने रोज़ हैं और कितने कॉलम्स हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो फर्स्ट ये जो लिखा है मैंने प्लीज़ रजिस्टर here, इस ये पूरी एक रो है, ये नेम वाली एक पूरी रो है, ईमेल वाली रो है, मोबाइल वाली रो है, ओके। मोबाइल ये दो हो गया, यहाँ पे पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड है एक्चुअली, तो ये, और इसके बाद में हमारा साइन अप है। तो यहाँ पे अगर रोज़ की टोटल की बात करें तो one two three four five six seven rows हैं, और यहाँ पे हर रोज़ में हमें क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा दो ही कॉलम लेने हैं, ओके। तो हम देखते हैं किस तरीके से ये बनाएंगे। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, एक यहाँ पे form को स्टार्ट करना है और उसके अंदर हम Table को स्टार्ट करेंगे, ओके। Table स्टार्ट करने के बाद मैं क्या करूँगा, टी आर को स्टार्ट किया पहली रो बनाने के लिए और उसमें मैं टी डी लूँगा। अब टी डी में क्या करना है, हमें सबसे पहले टी डी में प्लीज़ एंड रजिस्टर here डालना है। तो यहाँ पे ये हेडिंग में है तो मैं इसको एच टू ले लेता हूँ, हालांकि पिछली बार एच वन लिया था। और यहाँ पे लिखूँगा मैं प्लीज़ register here. Okay, so यहाँ पे मैंने प्लीज़ रजिस्टर हेयर कर दिया है। अब मुझे करना क्या है, यहाँ पे बॉर्डर लगा देता हूँ ताकि अभी दिखे, आप बाद में चाहें तो बॉर्डर हटा भी सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने टू इसका बॉर्डर दे दिया। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये जो टी डी है इसमें मुझे लगाना पड़ेगा कॉल स्पैन टू, ताकि ये कॉलम जो है मर्ज हो जाए। इसके बाद में मुझे एक और टी आर लेना है जिसमें कि वन मिनट, एक टी आर लेना है जिसमें मैं नेम और ये दो इनपुट लगाऊंगा। तो पहले टी डी में मैं क्या लिखूंगा, उसका जो लेबल है, तो उसका लेबल क्या है, नेम। सो ये ऑटोमेटिकली क्लोज कर देता है यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे ले लिया क्या, नेम, और इसके बाद में एक मैं टी डी लूँगा। सो इसको मैं नेक्स्ट लाइन में कर लेता हूँ ताकि साफ दिख जाए आपको, और इसको भी नेक्स्ट लाइन। तो पहला टीडी हो गया और इसमें दूसरा टीडी जो है उसमें मैं क्या करूँगा, एक इनपुट बॉक्स लूँगा और जिसमें मुझे देना है एफ नेम। तो यहाँ पे टेक्स्ट मैं लूँगा और कोई भी वैलिडेशन लगानी है तो लगा सकते हैं आप यहाँ पे, जैसे कि प्लेस होल्डर लगाना है अगर तो एंटर योर फर्स्ट नेम। इसके बाद में अगर रिक्वायर्ड लगाना है तो रिक्वायर्ड को ऑन कर दीजिए आप। इसके बाद में कोई भी अगर आईडी वगैरह लगानी है तो वो लगा सकते हैं आप, बाकी मैं अभी कुछ नहीं लगा रहा हूँ। और इसी को मैं क्या करूँगा, कॉपी पेस्ट कर लूँगा फॉर दी सेकंड नेम के लिए। यहाँ पे मैंने पेस्ट किया इसको, मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ ताकि सही से दिख जाए। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसको सेकंड नेम कर दूँगा, बस सेकंड नेम। ओके, इसके बाद मैं यहाँ पे आके मैं इसको रन कराता हूँ पहले तो, ताकि आपको दिखे सही से। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ये हमारी Table बन रही है। ओके, सो अगर अभी आप देखेंगे इसको जब बनाता जाऊंगा तो आपको सही से दिखती चली जाएगी। तो टी आर हमने लिया दूसरी रोज़ के लिए, तो दूसरी रो हमारी क्या है, ईमेल वाली। ओके, तो यहाँ पे टी आर लिया हमने और पहले टी डी में हम क्या लगाएंगे, ईमेल। ये हमारा क्या हो गया, लेबल हो गया। और इसके बाद में वही इनपुट, वन मिनट, टी डी में दूसरी टी डी में इनपुट और वहाँ पे ईमेल। इसमें भी हमें जो भी वैलिडेशन वगैरह लगानी है लगा सकते हैं। रिक्वायर्ड ऑन कर दीजिए। ओके, प्लेस होल्डर लगाना है, प्लेस होल्डर लगा दीजिए, place holder, enter your email. Okay, इसके बाद मैं यहाँ पे आए और इसको मैंने किया रिफ्रेश, वन मिनट। सो ये क्लोज हो गया एक्चुअली में, मैं अभी आपको दिखाता हूँ इसको दोबारा से रन करके। तो ये रन हो गया इस तरीके से। इसका अगर हमें साइज़ बढ़ाना है तो यहाँ पे हम साइज़ लगा सकते हैं इसका। तो साइज़ अगर, तो अभी साइज़ आप मत लगाइए। ओके, और इसके बाद में मुझे क्या करना है, ईमेल के बाद मुझे पासवर्ड देना लेना था, password mobile and sign up. Okay, तो पासवर्ड मैं ले लेता हूँ सबसे पहले। तो टी आर में मैंने क्या किया, एक टी डी फिर से लिया और उसमें लेबल लगाया हमने पासवर्ड, और एक टी डी फिर से जिसमें मैं लगाऊंगा इनपुट और यहाँ पे पासवर्ड और यहाँ पे रिक्वायर्ड ऑन और प्लेस होल्डर में क्रिएट योर पासवर्ड। और इसके बाद में मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक और टी आर जिसमें मैं कंफर्म पासवर्ड करवाऊँगा, क्योंकि साइन अप करवा रहे हैं ना, तो कंफर्म पासवर्ड करवाना है। तो यहाँ पे मैंने जो पासवर्ड है वो यहाँ पे मैंने दे दिया, मान लीजिए हाँ confirm password. Okay, confirm pass दे दीजिए आप, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैसेज कंफर्म पास वो समझ जाएगा यूज़र। इसके बाद में एंड क्रिएट योर पासवर्ड की जगह पे आप करेंगे confirm password. Okay, so confirm password हमारा हो गया है। इसके बाद में हमें क्या करना है, एक और टी आर लेना है जिसमें कि हमें मोबाइल नंबर पूछना है, तो टी डी और यहाँ पे लेबल दे दीजिए मोबाइल, और फिर से एक टी डी जिसमें कि हम एक इनपुट लगाएंगे जिसमें हम नंबर रखेंगे क्योंकि मोबाइल नंबर पूछ रहे हैं, और आप दे देना चाहें तो यहाँ पे टेक्स्ट भी दे सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे टेक्स्ट भी दे दिया, नंबर देना चाहें नंबर दे सकते हैं। Okay, place holder, so enter your mobile, तो मैंने यहाँ पे एंटर योर मोबाइल करवा दिया है। अब इसमें भी हम रिक्वायर्ड लगा सकते हैं ऑन। इसके बाद में जो है हमारा कुछ लास्ट जो बचा है वो हमें बटन बनाना है, तो उसके लिए भी हम एक टी आर लेंगे और टी आर के अंदर आके एक टी डी एक कॉलम बनाएंगे, और पहले ही से मैं इसमें लगा देता हूँ कॉल स्पैन टू, क्योंकि हमें एक ही कॉलम लेना है इस टी आर में। ओके, और यहाँ पे इनपुट, अगर आपको ये कुछ भी समझ नहीं आ रहा है अभी जो मैं क्या कर रहा हूँ, तो इसका मतलब ये है कि आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं, तो आपको पूरी सीरीज़ फॉलो करनी पड़ेगी तभी आप HTML सीख सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपको थोड़ी नॉलेज है तो आपको वीडियो ये समझ आ रही होगी। ओके, सो यहाँ पे इनपुट टाइप में सबमिट डालूंगा फॉर द बटन, और यहाँ पे इसकी वैल्यू दे देता हूँ मैं साइन अप। ओके, इसके बाद मैं इसको सेव किया और यहाँ पे आपको इसको रिफ़्रेश करूँगा तो आप देख सकते हैं हमारा जो form है वो बन चुका है। अब इसको हम क्या करेंगे, अब वन मिनट यहाँ से इसको रिमूव कीजिए। इसके बाद में मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, एक तो लगा सकता हूँ जो हमारा Table है इसमें हमने जैसे ही ये हटाया तो आप देखेंगे कि form हमारा वन मिनट बॉर्डर को मैं हटाया बॉर्डर हट ही नहीं रहा है, बॉर्डर नहीं, आ, Table में border, border one minute one minute, इसको मैं हटा देता हूँ, कंट्रोल एस, और इसको मैंने किया रिफ्रेश। तो आपने देखा ये बॉर्डर हट गया है हमारा। हमें क्या चाहिए कि इनकी लाइन थोड़ी सी बड़ी करनी है या फिर इन दोनों की छोटी कर देता हूँ, ठीक है। तो इसकी जो साइज़ है ना, इसका साइज़ मैं छोटा कर देता हूँ और तो यहाँ पे आऊँगा मैं और इसमें साइज़ लगा दूँगा। तो मैंने इसका साइज़ दे दिया वन मिनट, साइज़ जो है इसका मैंने दे दिया, मान लीजिए थर्टी दे दिया, और सेकंड वाले जो सेकंड नेम है उसका भी मैं साइज़ दे देता हूँ थर्टी। ओके, यहाँ पे आके इसको मैंने रिफ़्रेश किया तो ये बढ़ और गया है, कम नहीं हुआ, तो यहाँ पे मुझे छोटा करना पड़ेगा, फिफ्टीन एंड फिफ्टीन। ओके, सो ये फिफ्टीन और फिफ्टीन हो गया है। वन मिनट, ये हो गया फिफ्टीन एंड फिफ्टीन। अब इनका मैं थोड़ा थोड़ा बढ़ा दूंगा, और यहाँ पे अगर आपको बीच में जगह देनी है इनके बीच में तो आप यूज कर सकते हैं N B S P. Okay, M percent N B N B S P. तो ये किस तरीके से काम करती हैं हमारी आइडेंटिटी, ये भी हम देखेंगे कुछ अगली वीडियो में। ओके, एक वीडियो में बता दूंगा जिसमें आपको आइडेंटिटी समझ आ जाएंगी। इस तरीके से आप बना सकते हैं। इसके बाद में अगर इसको मुझे आ, सेंटर में लाना है तो यहाँ पे इसमें मैं क्या लगा दूंगा, अलाइन सेंटर लगा दूंगा। इसमें मैंने अलाइन सेंटर लगाया तो ये हमारा सेंटर में आ गया। ओके, इसके बाद में मुझे क्या करना है, इसको थोड़ा थोड़ा सा बड़ा करना है। तो मान लीजिए मैंने ये है ईमेल को मुझे बढ़ना बड़ा करना था तो इसमें मैंने साइज़ लगा दिया, इसमें थर्टी कर दिया, तो आप देखेंगे ईमेल बड़ा हो गया। थोड़ा सा और बड़ा करना है तो मैंने इसको क्या किया, थर्टी फाइव कर दिया। थर्टी फाइव नहीं, थर्टी सेवन कर देता हूँ, थर्टी सिक्स करना पड़ेगा। तो ये देखा बराबर हो गया हमारा इस तरीके से। तो इसी को मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ अगले जो हमारे इनपुट हैं उनमें, पासवर्ड में और पासवर्ड में, कंफर्म पासवर्ड में, और उसके बाद में मोबाइल में। ओके, इसको मैंने किया रिफ़्रेश यहाँ पे आके, तो आपने देखा इस तरीके से form हमारा बन गया है। अब क्या करना है, इसको मान लीजिए इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूँ। अब मुझे इसको सेंटर में जैसे लाना है तो सेंटर में लाने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे एक सेंटर टैग लगा दीजिए form से पहले, सेंटर, ये आपको पता होगा मैंने शुरुआत में बताया है। ओके, तो ये सेंटर लगा दिया और form जहाँ पे हमारा क्लोज हो रहा है उसके बाद में हम सेंटर को क्लोज कर देंगे। ओके, ये सेंटर क्लोज हुआ तो ये ऑटोमेटिकली सेंटर में आ जाएगा। अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, बॉर्डर लगा सकते हैं Table में। अभी बॉर्डर लगाएंगे तो किस तरीके से दिखाई देगा, जैसे मैंने बॉर्डर लगाया, इसको मैंने रिफ्रेश किया तो इस तरीके से form दिखेगा। लेकिन मुझे करना क्या है कि आ, इसका ना ये जो form है इसका मुझे थोड़ा थोड़ा साइज मतलब थोड़ा गैप देना है। तो गैप देने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आ, मैंने इसको सबसे पहले बॉर्डर लगा दिया। गैप देने के लिए मैंने क्या बताया था कि आप सेल पैडिंग लगाइए। तो सेल पैडिंग हम जैसे ही फाइव देंगे तो आप देखेंगे इसमें थोड़ा सा गैप हो जाएगा। हो गया ना गैप, इस तरीके से। अब इसका आप बॉर्डर हटा दीजिए, इसका मैंने बॉर्डर हटाया। अब देखिए आप form अच्छा लग रहा है ना आपको। अगर आपको ये चाहिए कि आपको सिर्फ form में केवल बॉर्डर चाहिए तो यहाँ पे आप बॉर्डर लगा सकते हैं, लेकिन किससे, CSS से। तो आप यहाँ पे स्टाइल लगाइए। जिन लोगों को CSS नहीं आती है, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम CSS सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो से। ओके, तो यहाँ पे मैंने बॉर्डर लगा दिया, बॉर्डर टू पी एक्स, और यहाँ पे मैंने इंसेट कर देता हूँ, इंसेट अच्छा लगता है इंसेट, और यहाँ पे मान लीजिए ग्रीन, ग्रीन कर दिया मैंने इसका कलर। इसके बाद में किया रिफ्रेश, तो आपने देखा इस तरीके से form बन गया हमारा। इसके बाद में और भी कुछ इसमें करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं आप। तो अगर इसको साइन अप को सेंटर में लाना है तो साइन अप को सेंटर में ला सकते हैं। साइन अप की अगर विड्थ बढ़ानी है तो वो बढ़ा सकते हैं, लेकिन वो सारा काम CSS से होगा, तो इसलिए वो मैं अभी नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे। तो इस तरीके से आप Table के थ्रू एक अच्छा सा मतलब कि लुक दे सकते हैं अपने form को। अगर मुझे यहाँ पे एक लाइन चाहिए तो मैं वो भी दे सकता हूँ, एच आर लगा सकता हूँ। जैसे कि मुझे यहाँ पे चाहिए एक लाइन, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक एच आर लगा दूंगा। मान लीजिए मैंने एच आर लगा दिया ये यहाँ पे, इसको मैंने रिफ्रेश किया आके, तो ये ऊपर निकल गया एच आर। मुझे लगाना कहाँ है, कंट्रोल एक्स, जहाँ पे हमारा प्लीज़ रजिस्टर टी डी के अंदर लगाना है H R. Okay, control V control S, इस तरीके से। ओके, ये एच आर हो गया हमारा। इसकी हमें अगर इस एच आर में अगर हमें इसका कलर देना है तो यहाँ पे भी आप स्टाइल लगा दीजिए और इसका कलर दे दीजिए। मान लीजिए कलर मैंने दे दिया इसका ग्रीन ही दे दीजिए। ओके, सो मैंने इसका बैकग्राउंड कलर लगाना पड़ेगा एक्चुअली मैं आपको। ओके, सो मैंने इसका बैकग्राउंड कलर लगाया, one minute one minute, background colour colour, okay, background colour green. और इसकी अगर हमें विड्थ बढ़ानी है तो हाइट बढ़ानी है, हाइट बढ़ा दीजिए तो विड्थ ही बढ़ेगी, मतलब उसकी हाइट बढ़ाओगे तो मोटी होगी ना थोड़ी लाइन। तो यहाँ पे मैंने इसको दे दिया मान लीजिए सिक्स पी एक्स। ओके, अब इसको मैं करता हूँ रिफ्रेश यहाँ पे आके, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं बन जाएगा। लेकिन अभी ये रेस्पॉन्सिव नहीं है। अगर आप इसको रेस्पॉन्सिव देखना चाहें तो ये रेस्पॉन्सिव नहीं है, तो रेस्पॉन्सिव करना भी हम आ, अपने नेक्स्ट वीडियोस में सीखेंगे कि कैसे रेस्पॉन्सिव करेंगे। ओके, तो अब इसके बाद में जो भी वीडियोस हमारी आएंगी उसमें हम CSS, और जो हमारा JavaScript और HTML तीनों को साथ लेके चलेंगे, तीनों हम सीखेंगे एक साथ, क्योंकि अब हमारी जो HTML basic है वो हो गया है। अब हमें कुछ भी चीज़ जो इंटरेक्टिव बनानी है या फिर थोड़ी सी अच्छी बनानी है जिसका लुक अच्छा हो, तो उसके लिए हमें CSS और JavaScript आनी ही चाहिए। तो अब जो भी वीडियोज़ आएंगी वो CSS और JavaScript के साथ आएंगी। जो जो वेब डिज़ाइनिंग की ये जो प्लेलिस्ट बना रखी है इसमें वो सारी वीडियोज़ ऐड होंगी, और जो CSS की वीडियो हैं वो इसमें भी ऐड होगी, और एक और प्लेलिस्ट में बना दूंगा उसमें भी ऐड होंगी। ऐसे ही JavaScript की इसमें तो ऐड होंगी, लेकिन JavaScript की एक और अलग से प्लेलिस्ट बनी रहेगी जिसमें वो वीडियो ऐड हो जाएंगी, ताकि जिसको अगर सिर्फ JavaScript सीखनी है तो जाके वो वो वाली प्लेलिस्ट एक्सेस कर सके। ओके, सो अगर वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि इस वीडियो से आप कुछ सीख पा रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि इस चैनल पे मैं इसी तरीके की वीडियो लाता रहता हूँ। और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, और अगर आपको लगता है किसी की मदद हो सकती है इस वीडियो से तो उसको शेयर कीजिएगा। ओके, सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ गुड टाइम।